ओख तुखार नव्यापई, कंठ मिलया हर नाहो, मन बेदे आचर नार बिंद, दर्सन लगडा साहो। ओट गोविंद, गोपाल रए, सेवा स्वामी लाहो। बिखे आपोहे न सकई, मिल सादू गुनगा हो। जैहते उपजीते मिली, सची प्रीत समा हो। कर गहे लिनी पार ग्रम, बोड ना विच्डियाओ। बार जाओ लख बेरिया, हर सजन अगम अगा हो। सर्म पई नारायने, नानक दर पईयाओ। ओख सुहंदा सरब सुख, जिस बख से वे परवा हो। ओख सुहंदा सरब सुख, जिस बख से वे परवा हो। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फत्हे। तंतं साहेब शिरी गुरु ग्रंक साहेब जी महराद जी दे पावन अंग। इक सो पैंती वन थ्री फाइव ते विराजमान पोदा महिना पाक्षा जी पोदी संगरांद ते संगी हुकम देने। केंदे पोख तुखारन व्यापई कंठ मिलेया हर नाहो। मन बेदे आचर नार बिंद गर्सन लगडा साहो। ओट गोविंद गोपाल राय सेवा सममी लाहो। विखेया पहन सक्तई मिल सादू गुन गाहो। In the month of four, the cold does not touch those whom the husband lord hugs clothes in his emperance. Their minds are transfixed by his lotus feet. They are attached to the blessed vision of the Lord's darshan. Seek the protection of the Lord of the universe. His service is truly profitable. Corruption shall not touch you when you join the holy sense and sing the Lord's praises. पाच्छा जी केंदे पोद महिने जिस जीविस्तरी दे गालनाल हिर्दे विच प्रभुपती लगा हुए। उसनों ककर मन की कठोरता कोरापन जोर ने पासकदा। क्योंकि उसनी बृति जेली उदी बृति हुंदी है। जिस इंसान दा प्रभु वालनू प्यार पैजाए। पाच्छा जी केंदे एक ओद महीना चड़ गया। जिस इंसान दा प्रभु वालनू प्यार पैजाए। उनू कदे भी किसे तो तो खाने मिल सकदा। जिस प्रमात्मा तो उसने जनम लेया। उसे विच ओ जुड़ी रहंदी है। उस दी लिव प्रभु दी प्रीत विच लगी रहंदी है। प्रमात्मा ने उस दा हाथ पड़के उसनू अपने चर्ना विच जुड़या हुंदा है। ओ मुड उस दे चर्ना तो विचड़ दी नहीं। एप ओ दा महीना चड़ गया पाथ्षा जी कह दे। एस वेले अगर कोई वे इंसान प्रमात्मा दे नाल जुड़ जाये। उनू कदे वी किसे तो तो खाने मिल सकदा। प्रमात्मा मेर कार देंदा है। असार दास करनी के सानू अपने नाल लालो। सानू अपने लाल लालो। अपने चर्णी लाव पाथ्षा जी साडेतों में बानी चकोवाओ। सानू बानी ते अनू सार जीवन जीन दी मत बक्षो। इपोदा महीना चड़ गया पाथ्षा जी कहन दे। हुन, I am a sacrifice thousand hundred times to the Lord, my friend and unapproachable and unfortable. Please preserve my honour Lord Nanak begs at your door. Poise beautiful and all comfort come to that one whom the carefree Lord has overgiven. Vaheguru Ji ka khalsa Vaheguru Ji ki fath hai You